इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के text function में text formula को करेंगे। ये रो नंबर दिए गए हैं, इन रो नंबर के आगे जैसे ये 201, 202, 203, ये सारे यहाँ पे रो नंबर है। इनके आगे अगर हमें यहाँ पे एक ज़ीरो चाहिए तो हम ये text function के ज़रिए इसके आगे एक ज़ीरो लगा सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट, ये टेक्स्ट यहाँ पे नीचे आ जाएगा। टैब की प्रेस करेंगे, ये टैब की प्रेस की। इसके बाद आगे यहाँ पे दिए गए वैल्यू, तो वैल्यू ये 201 ये वैल्यू है, इस पर क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगा हुआ है, ये देखो कोमा, तो कोमा लगाया। फॉर्मेट टेक्स्ट, तो आगे है फॉर्मेट टेक्स्ट, तो इसमें ये देखो हमारे पास यहाँ पे 201, यहाँ पे 3 डिजिट है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर यहाँ पे 3 डिजिट यहाँ पे दिए गए हैं तो हम यहाँ पे 4 जीरो लगाएंगे। तो ये यहाँ पे 4 डिजिट यहाँ पे बन जाएंगे, 0 आगे लग जाएगी तो यहाँ पे 4 यहाँ पे बन जाएंगे। तो यहाँ पे हम 4 0 लगाएंगे। ये देखो यहाँ पे डबल कोड में 1 2 3 4, ये 4 0 लगाई। इसके बाद डबल कोड को बंद करेंगे और ब्रैकेट को बंद करेंगे। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमने 201 के आगे यहाँ पे एक जीरो लगा दी। इसके बाद सभी के लिए चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया और इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ये सभी के लिए यहाँ पे एक जीरो आगे। अगर यहाँ पे इसके आगे दो जीरो चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया और यहाँ पे 4 जीरो है, यहाँ पे 5 कर देंगे। ये देखो 5 कर दे। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो दो जीरो आगे लग के आ जाएंगी। ये देखो सभी के लिए चाहिए तो यहाँ पे इसको क्लिक किया और इसको नीचे ड्रैग किया, ये सभी के आगे यहाँ पे 2 जीरो लग के आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे डेट दी गई है, तो डेट को हम यहाँ पे अलग करेंगे, डे अलग करेंगे, मंथ अलग करेंगे, ईयर अलग करेंगे, डे उसके बाद लिखेंगे, यहाँ पे मंथ लिखेंगे। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो पहले यहाँ पे डी डी, डी डी का मतलब होता है डे, तो यहाँ पे निकालेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे text formula यूज़ करेंगे, इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट, ये टेक्स्ट, इसके बाद टैब की प्रेस करेंगे, ये प्रेस की, प्रेस करने के बाद यहाँ पे दिया गया वैल्यू, तो वैल्यू ये है, इस पे क्लिक करेंगे डेट पे, ये यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे कोमा दिया गया है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है फॉर्मेट टेक्स्ट, तो टेक्स्ट का फॉर्मेट यहाँ पे लिखेंगे, इसको डबल कोड में लिखेंगे। तो डी डी यहाँ पे लिखा, ये डी डी, इसके बाद डबल कोड को बंद किया।
ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये ट्वेंटी यहाँ पे डे जो है यहाँ पे आ जाएगा। सभी के लिए चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, इसको नीचे ड्रैग किया, ये देखो सभी का यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद आगे यहाँ पे मंथ चाहिए तो मंथ यहाँ पे ये दिए गया है सेवन, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे text formula यूज़ करेंगे। तो इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट, इसके बाद टैब की प्रेस की, प्रेस करने के बाद वैल्यू, तो वैल्यू हमारी ये है, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद कॉमा ये लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद आगे दिया गया टेक्स्ट फॉर्मेट, तो टेक्स्ट फॉर्मेट को यहाँ पे हम डबल कोट में लिखेंगे एम एम, तो ये देखो डबल कोट स्टार्ट किया, यहाँ पे एम एम लिखा, इसके बाद डबल कोट बंद किया, बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो मंथ दिया गया है ये यहाँ पे आ जाएगा। सभी का निकालना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सभी का यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ईयर चाहिए, तो ईयर अगर हमने यहाँ पे निकालना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको text formula के ज़रिए निकालेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट, ये टी ई लिखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट नीचे आ जाएगा, टैब की प्रेस करेंगे, प्रेस करने के बाद वैल्यू, तो वैल्यू ये है, यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद फिर कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद फॉर्मेट टेक्स्ट, तो यहाँ पे वाई वाई अगर हम यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे जो ट्वेंटी है ये आएगा। ये इसको करके देखते हैं यहाँ पे, जैसे text फॉर्मेट यहाँ पे हमने लिखा डबल कोट में, डबल कोट को स्टार्ट किया और यहाँ पे वाई वाई दो बार लिखा, इसके बाद डबल कोट बंद किया, इसके बाद ब्रैकेट को बंद किया और एंटर प्रेस किया, तो यहाँ पे ये देखो ये ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे ट्वेंटी आ जाएगा। अगर हमें ये पूरा चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे तीन बार लिखेंगे, ये देखो तीन बार वाई लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आगे डे निकालना है, तो डे निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको text formula के जरिए निकालेंगे। इज इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद टेक्स्ट, इसके बाद टैब की प्रेस की, इसके बाद वैल्यू, तो वैल्यू ये है, इस पर क्लिक करने के बाद कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद फॉर्मेट टेक्स्ट, तो डे निकालने के लिए यहाँ पे फॉर्मेट टेक्स्ट को डबल कोट में हम तीन बार डी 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 लिखेंगे। ये देखो एक दो तीन, तीन बार लिखा, डबल कोट को बंद किया, बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो ये देखो यहाँ पे शॉर्ट में मंडे लिखा हुआ है यहाँ पे आ गया। अगर पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है तो हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, चार बार डी लिखेंगे। ये देखो तीन बार लिखा हुआ है, चार बार लिखेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो मंडे यहाँ पे लिखा हुआ पूरा आ गया।
इसी तरह यहाँ पे text formula के ज़रिए मंथ निकालना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे टेक्स्ट, इसके बाद टैब की प्रेस की, इसके बाद वैल्यू, ये वैल्यू दी गई है, ये वैल्यू पे क्लिक किया, इसके बाद कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद इसके बाद मंथ यहाँ पे निकालना है तो तीन बार हम यहाँ पे लिखेंगे, तो डबल कोट में इसको तीन बार एम लिखा, ये देखो तीन बार लिखा। लिखने के बाद डबल कोट को बंद किया, ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे जुलाई यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन ये शॉर्ट में आया हुआ है, इसको पूरा यहाँ पे लिखना है तो हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर क्लिक करेंगे और चार बार यहाँ पे लिखेंगे एम, ये देखो चार बार यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस किया तो ये जुलाई यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद डे, मंथ और ईयर, इन सभी की चाहिए यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ये ड्रैग किया तो ये देखो, तो ये जितनी भी डेटें यहाँ पे लिखी हुई है इनके यहाँ पे डे और मंथ यहाँ पे निकल के आ जाएंगे। अगर हमें ये डेट और ये रो नंबर यहाँ पे एक ही सेल में इकट्ठे लिखने हैं तो इसको हम कनकैटिनेट फार्मूला के जरिए यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन वैसा करने पे ये यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा। इसको करके देखते हैं, ये डेट और ये रो नंबर यहाँ पे इकट्ठा करेंगे तो यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद कनकैटिनेट यहाँ पे फार्मूला यूज़ किया, ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद इसको इकट्ठा करना है, कॉमा, ये देखो टेक्स्ट वन कॉमा, इसके बाद कॉमा, इसके बाद इसको इकट्ठा करना है रो नंबर को, इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ये जो डेट है और ये जो रो नंबर है यहाँ पे इस फॉर्म में ये आ जाएंगे। लेकिन हमें ये ऐसा चाहिए और ये यहाँ पे अलग चाहिए, तो ऐसा करने के लिए हम इसको text formula के ज़रिए इसको ऐसा कर सकते हैं। तो इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, text formula यूज़ करेंगे, इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट, इसके बाद टैब की प्रेस की, इसके बाद आगे दिए गए वैल्यू, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये वैल्यू आ जाएगी। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद ये जो यहाँ पे फॉर्मेट है, जैसे ये लिखा हुआ है डे, इसके बाद यहाँ पे मंथ, इसके बाद यहाँ पे ईयर, तो ये फॉर्मेट हम यहाँ पे लिखेंगे। तो इसको डबल कोट में लिखेंगे, डबल कोट स्टार्ट किया, डी डी लिखा, डी डी लिखने के बाद एम एम लिखेंगे, एम एम लिखने के बाद वाई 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 ये लिखेंगे, ये लिखा, इसके बाद डबल कोट को बंद किया, डबल कोट को बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद यहाँ पे एम्परसेंड सिंबल लगाएंगे, ये देखो ये लगाया। लगाने के बाद हम क्या करेंगे, जैसे किसको इकट्ठा करना है ये, रो नंबर 201 यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे ये डेट अलग होके आ जाएगी। ये देखो 27 और 2020 यहाँ पे आ गया है। इसके बाद 201 यहाँ पे आया हुआ है। इसको अलग करना चाहते हैं तो इसको अलग करने के लिए हम फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे हाइफन ये लगाएंगे। ये देखो ये लगाया, एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये यहाँ पे 201 अलग हो जाएगा। इसके बाद ये डेट और ये रो नंबर सभी में चाहिए अलग अलग होके यहाँ पे आ जाए तो हम यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग करेंगे। तो ड्रैग करने के बाद ये देखो सभी में ये डेट और ये रो नंबर यहाँ पे अलग होके यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस तरह से text formula को हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने text formula के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।